Intraday trading during COVID 19 क्या करें क्या ना करें। दोस्तों, स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टमेंट करने के लिए कोई भी टाइम बुरा टाइम नहीं होता, बट इंट्राडे ट्रेडिंग के लिए आपको अपॉर्चुनिटी ढूंढनी पड़ती है जहां से आप मैक्सिमम प्रॉफिट कमा सकें। बट आजकल की market it's really dangerous one, volatility बहुत ज़्यादा है एंड ये आपको किसी भी टाइम बड़ी ही अनकंफर्टेबल पोजीशन में डाल सकती है, जहाँ पर आई मीन एक ही सेक्टर का ब्लू चिप स्टॉक नीचे जा रहा होता है, उसी सेक्टर का जंक स्टॉक सर्किट लगा रहा होता है ऊपर के साइड। तो प्रेडिक्ट करना बहुत मुश्किल है। सो, इस मार्केट में सर्वाइव कैसे करें, आइए देखते हैं। सबसे पहला rule and which is most difficult, अगर आप ट्रेडिंग करते हो तो आपको ये सबसे ज़्यादा डिफिकल्ट लगेगा, विच इज स्टॉप ट्रेडिंग। आपको पता है एक दिन मार्केट 1000 पॉइंट ऊपर जाती है, दूसरे दिन मार्केट 1000 पॉइंट नीचे जाती है, सुबह मार्केट 1000 पॉइंट ऊपर शुरू होती है, बट कोई भी एक नेगेटिव न्यूज़ आती है तो वो अगेन 1000 1500 पॉइंट नीचे चली जाती है। स्टॉक्स जो सुबह ग्रीन में ओपन होते हैं बट शाम को बंद होते होते रेड में चले जाते हैं। ऐसे ही रेड में कुछ जो रेड में शुरू होते हैं वो शाम को बंद होते होते ग्रीन में चले जाते हैं। तो इट्स वेरी डेंजरस एंड इस टाइम आपको हो सके तो ट्रेडिंग बंद कर देनी चाहिए। एंड माइंड इट, हम लोगों को घर में रहते रहते it's been more than a month, एक महीने से ज़्यादा हो गया। आप रियलाइज़ करोगे या नहीं करोगे, but the way we think, जिस तरह से हम सोचते हैं, जो आउटकम आता है वो सब कुछ डिफरेंट हो गया, क्योंकि हम घर में बंद हैं एक महीने से। There is a difference in our thinking, हम किस तरह से सोचते हैं उसमें काफ़ी कुछ चेंज आया। हाँ, अगर आप ट्रेडिंग बंद नहीं कर सकते तो क्या करें? Then try to stop taking too much risk. इसका क्या मतलब है? नॉर्मली सपोज जैसे हमारे पास दस हज़ार की कैपिटल होती है, तो जो हमारा स्टॉक ब्रोकर होता है वो बोलता है सर आप दस हज़ार रुपये लगा के एक हज़ार रुपये की ट्रेडिंग कर सकते हो। दैट मीन्स वो जो एक्स्ट्रा नब्बे हज़ार रुपये दे रहा है, ये लेवरेज है, ये रिस्क कैपिटल है मेरी। तो अगर मैं रिस्क कैपिटल में लगाऊंगा उसे, उस कैपिटल से रिस्क लूंगा, तो माइंड इट, मेरे पास रियल मनी तो दस हज़ार रुपये है और वो मुझे एक हज़ार रुपये की, सॉरी एक लाख रुपये की ट्रेडिंग अलाउ कर रहा है। अगर मेरा जो भी सिलेक्शन है वो दस परसेंट से अपोजिट डायरेक्शन में चला गया, और जो कि आज की डेट में वेरी मच पॉसिबल है, तो मेरी पूरी कैपिटल वाइप आउट हो सकती है सिंगल डे के अंदर, and that too within few minutes, within few hours. तो इस टाइम क्या करें?
अगर आपके पास दस हज़ार रुपये हैं तो दस हज़ार रुपये से ही ट्रेड करो। Stop taking risk. सबसे पहला रूल याद रखना, हमेशा अपनी कैपिटल को बचाना है, तभी आप कल ट्रेडिंग कर सकते हो। In any case always remember to protect your capital. Then comes profit के पीछे कभी मत भागो। अगर आपकी कैपिटल सेफ है तो प्रॉफिट आज नहीं तो कल कमा लोगे, कल नहीं तो परसों कमा लोगे, बट अगर कैपिटल ही चली गई तो बड़ा दिक्कत में आएगा, दिक्कत हो जाएगी। नाउ आपको पता है, अगेन सेम चीज़ दोहराना चाहूँगा, सेल्फ आइसोलेशन। हमें घर में बैठे बैठे हम किस तरह से सोचते हैं, ये सब कुछ चेंज हो चुका है। नाउ क्या करें? अगर आप बहुत दिन से ट्रेडिंग करते आ रहे हो तो आपको पता है मेरे ये ये स्टॉक है जिससे मुझे ट्रेडिंग करनी है, दैट्स इट, मुझे मार्केट से कोई मतलब नहीं है, स्टिक टू देम ओनली। अगर नहीं पता, ऐसे कुछ आपने रिसर्च नहीं किया, ऐसा कुछ डिसाइड नहीं किया, then try to go for the stock which is less volatile. कुछ ऐसे स्टॉक जिसमें उतार चढ़ाव बहुत ही कम होता है, और वो भी आपको 110% पता ही होगा अगर आप कुछ टाइम से ट्रेडिंग करते आ रहे हो। बट अगर आपने अभी कुछ टाइम पहले ट्रेडिंग शुरू की है, या ना तो आपने पास्ट में कोई स्टॉक आपने डिसाइड किया जिसमें आपको ट्रेडिंग करनी है, और ना ही आपने इतनी रिसर्च की है कि आपको पता हो कि ये स्टॉक है जिसमें कम वॉलेटिलिटी होती है, then try to stick with the blue chip stock. हाँ, आज की डेट में ब्लू चिप स्टॉक में भी काफ़ी ज़्यादा उतार चढ़ाव होता है, but then as compare to other stock blue chip stock ज़्यादा सेफ है। तीसरा, जो भी अपनी आपने ट्रेड लिया है उस पोजीशन को ज़्यादा देर तक ओपन ना रखें, क्योंकि किसी भी टाइम एक न्यूज़ आती है और मार्केट कंप्लीटली डिफरेंट डायरेक्शन ले लेती है, और जो आपको प्रॉफिट हो रहा होगा वो लॉस में कन्वर्ट हो जाएगा। हाँ, देर आर चांसेस कि जो लॉस हो रहा होगा वो प्रॉफिट में कन्वर्ट हो, बट वो चीज़ें हमारे साथ कम होती हैं, एंड एटलीस्ट आपने पास्ट की ट्रेडिंग से तो यही सीखा होगा। Now control your mind. Normally क्या होता है, जब हमें थोड़ा बहुत लॉस हो रहा होता है तो हम उसे पकड़ के बैठे रहते हैं कि अच्छा चलो ठीक है, इतना लॉस है, ये जीरो हो जाए, मैं इस पोजीशन को स्क्वायर ऑफ करके निकल जाऊंगा। उस माइंड साइकोलॉजी से बाहर आइए। ये एक एक्स्ट्राऑर्डिनरी सिचुएशन है। यहाँ पर स्टॉक नीचे जाता है तो वो नीचे ही जा रहा होता है, ऊपर जाता है तो ऊपर ही जा रहा होता है। बाई चांस गलती से आपने जो ट्रेडिंग पोजीशन ली है और अगर अपोजिट हो रहा है तो लॉस बुक करें और बाहर आ जाएं। इसी तरह से एवरेजिंग भी अवॉइड करें, क्योंकि जो स्टॉक नीचे जा रहा है तो वो नीचे ही चला जाएगा, तो आप किसी भी लेवल पे एवरेजिंग करोगे लॉस ही बढ़ता जाएगा आपका।
And then try to minimize your trading size. पता है if you can't stop the trading then हाँ आप ट्रेडिंग के साइज को तो कम कर ही सकते हो ना। पहले एक बार में एक लाख रुपए के शेयर खरीदते थे, आप दस हज़ार रुपये के खरीदो, एक हज़ार रुपये के खरीदो। मेन तो यही है कि आपको इस एक्स्ट्राऑर्डिनरी सिचुएशन को सर्वाइव करना है। Then again I will say don't keep your position open for too long, it's dangerous market. Last but not the least, ये खाली टाइम है, इसको एंजॉय करो, फैमिली के साथ टाइम निकालो, बिताओ, रिलैक्स करो। एंड जो भी आपने अभी तक ट्रेडिंग की है उससे कुछ ना कुछ तो सीखा होगा। अपनी ओन trading techniques डेवलप करो, अपने पास्ट को एनालाइज करो कि हाँ इस दिन मैंने ज़्यादा प्रॉफिट कमाया था, मैंने क्या क्या किया था, उस चीज़ को दोहराने की कोशिश करो। ये देखो कि हाँ इस दिन मुझे ज़्यादा लॉस हो गया था, क्या गलतियाँ की थी मैंने, उन्हें ट्राई करो कि रिपीट ना हो। This is it, thank you. इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.